आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत यदि राज्य मुख्य सूचना आयुक्त या सूचना आयुक्त द्वारा RTI Act 2005 के तहत नियमानुसार दोषी पर कार्रवाई नहीं करते हैं तो इसकी शिकायत हम लोग अपने अपने राज्य के राज्यपाल महोदय से किस प्रकार कर सकते हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। क्योंकि ऐसे हमें बहुत से कॉल आने लगे हैं कि सर मैंने द्वितीय अपील की या शिकायत बाद आयोग में किया था, लेकिन मेरी सुनवाई ठीक से नहीं ली गई और दोषी को बचाने का कार्य किया गया। तो ऐसे कई ऐसे आदेश मुझे भी देखने को प्राप्त हुआ, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए यह जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूँ कि इसकी शिकायत हम लोग अपने अपने राज्य के राज्यपाल गवर्नर साहब के पास किस प्रकार कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, जो नए हैं, वो लाल कलर का सब्सक्राइबर का बटन है उसे अवश्य दबा लें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इतना इसे शेयर करेंगे कि इसकी जानकारी हर भारतीय को आसानी से हो सके तथा उसका उपयोग कर हम लोग सूचना आयोग में सूचना आयुक्त और मुख्य सूचना आयुक्त के खिलाफ भी अपने अपने गवर्नर साहब को इसकी शिकायत कर सकते हैं, क्योंकि हमारे गवर्नर साहब सरकार का एक महत्वपूर्ण अंग है, जिसे इसकी जानकारी अवश्य हमें देनी चाहिए। चलिए, हम लोग कैसे लिखेंगे आवेदन, जो टाइप करा सकते हैं वो अपना टाइप करवा लेंगे, जो उनका अक्षर साफ है वो किसी तरह सादे कागज़ पर भी एक सामूहिक रूप से आवेदन लिखकर गवर्नर साहब को रजिस्टर डाक से अवश्य भेज सकते हैं। तो कैसे लिखेंगे देखिए, suchna ka adhikar adhiniyam 2005 right to information act के बारे में हम लोग शिकायत कर रहे हैं, इसलिए इसकी चर्चा मैं यहाँ ऊपर में हेडिंग में कर दिया है। सेवा में माननीय राज्यपाल महोदय, अपने अपने राज्य का नाम लिखेंगे। मैं बिहार राज्य से बिलोंग करता हूँ, इसलिए बिहार सरकार, आप यूपी सरकार, राजस्थान सरकार, दिल्ली सरकार, महाराष्ट्र सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, जो भी जिस राज्य से संबंधित हो यहाँ लिखेंगे। विषय राज्य सूचना आयोग में सूचना आयुक्त व मुख्य सूचना आयुक्त द्वारा RTI Act 2005 के तहत नियमानुसार दोषी पर कार्रवाई न करने के संबंध में, यह हम लोगों का मुख्य शिकायत है। महाशय, हम बिहार के आरटीआई कार्यकर्ता आवेदक सविनय निवेदन पूर्वक कहना चाहते हैं कि अपने अपने राज्य का यहाँ नाम लिख देंगे।
जो जिस राज्य से बिलोंग करते हैं, सामूहिक रूप से आवेदन देंगे तो अच्छा है, नहीं तो आप व्यक्तिगत आवेदन भी लिख सकते हैं। पहला, राज्य आयुक्त द्वारा RTI Act के तहत दोषी होने के बावजूद पीआईओ पर नियमानुसार कार्रवाई नहीं किया जाता है। दूसरा, कई मामले तो बिना सूचना दिलाए वाद को समाप्त कर दिया जाता है। ऐसे भी शिकायत हमें मिला जो कि बिना सूचना दिलाए सूचना आयोग भी वाद को समाप्त कर देते हैं, जो एक बहुत ही चिंताजनक विषय है। तीसरा, कई मामले में विलंब से सूचना देने के बावजूद दोषी पीआईओ जन सूचना पदाधिकारी या लोक सूचना पदाधिकारी पर RTI Act 2005 की धारा बीस एक के तहत आर्थिक दंड नहीं लगाया जाता। कई ऐसे आदेश मुझे भी देखने को मिला है, जिसमें आदेश में यह तो लिखा गया है कि सूचनाओं को विलंब से देना प्रतीत होता है। यहाँ तक कि किसी किसी आदेश में लिखा जाता है कि वर्षों विलंब से सूचना दी गई प्रतीत होती है, लेकिन उस आदेश में आर्थिक दंड लगाने की बात कहीं नहीं लिखी जाती, जो एक बहुत ही गंभीर विषय है। इस पर सूचना आयोग को भी ध्यान देना चाहिए और इसके खिलाफ यदि गड़बड़ी हो रही है तो हम आम जनता को भी इसकी जानकारी साक्ष्य के साथ अपने राज्यपाल महोदय को अवत अवश्य पत्र लिखकर शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। चौथा, इस प्रकार सूचना आयुक्त या मुख्य सूचना आयुक्त द्वारा पक्षपात करते हुए दोषी को बचाने का भी कार्य किया जाता है, जो बहुत ही गंभीर विषय है। यह मैंने भी <clears throat> कई ऐसे आदेश देखे जिसमें इस तरह की शिकायत देखने को मिली कि सूचना देने में वर्षों विलंब हुआ, लेकिन दोषी पर कोई कार्रवाई नहीं हुई और आवेदक के आग्रह के बावजूद, निवेदन करने के बावजूद, आपत्ति लगाने के बावजूद उस पर धारा के अनुसार कार्रवाई नहीं की गई। पांचवा, RTI Act 2005 के तहत भ्रष्टाचार का उजागर होने के बावजूद धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई की अनुशंसा भी नहीं की जाती है। कई ऐसे मामले मिले जिसमें पीआईओ को भ्रष्टाचार को दबाने का कार्य किया हुआ प्रतीत होता है या झूठी सूचना दी जाती है, लेकिन अधिकांश में किसी भी दोषी पीआईओ पर RTI Act 2005 की धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई की कोई कोई आदेश नहीं दिया जाता, जो कि बहुत ही चिंताविनक चिंताजनक विषय है एवं गंभीर विषय है। छठा, अधिकांश में वरिष्ठ पदाधिकारी के संज्ञान में देने की बात कर बिना सूचना दिलाए, बिना कार्रवाई किए बाद को समाप्त भी कर दिया जाता है। कई ऐसे मामले मिले जिसमें मुख्य सूचना आयुक्त द्वारा भी वरिष्ठ पदाधिकारी के <clears throat> को संबोधित करते हुए उनके संज्ञान में देने की बात कर वाद को बिना सूचना दिलाए भी समाप्त कर दिया जाता है। लेकिन मैं यह कहना चाहता हूँ कि वरिष्ठ पदाधिकारी प्रथम अपीलीय पदाधिकारी होते हैं। जब हम लोग लोक सूचना पदाधिकारी और प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के खिलाफ सूचना आयोग में गए तो वो अपने ही खिलाफ या अपने ही डिपार्टमेंट के खिलाफ कार्रवाई नहीं करना चाहते। जब उस पर suchna ka adhikar का अधिनियम के तहत पुनः उस आदेश पर कार्रवाई की जानकारी मांगी जाती है तो उस पर बहाना बनाकर आठ जे का, धारा आठ जे का प्रयोग कर सूचना देने से मना कर दिया जाता है। और आयोग का कहना है कि इसकी शिकायत आप फिर पुनः सूचना आयोग में कर सकते हैं। इस प्रकार हम लोगों का समय भी नष्ट होता है और इस बीच आरटीआई कार्यकर्ता पर गंभीर जानलेवा हमला करा दिया जाता है और बहुत ऐसे आवेदक को, आरटीआई कार्यकर्ता को अपने जान से भी हाथ धोना पड़ता है, जो कि एक गंभीर विषय है। इसलिए हम आम जनता को भी जागरूक होकर इसकी शिकायत गवर्नर साहब अपने अपने राज्यपाल को अवश्य करें और उसे सामूहिक रूप में करें तो अच्छा है। इस प्रकार मैंने यहाँ लिखा है, हम बिहार की जनता हस्ताक्षर। यहाँ जितने भी आवेदकगण होंगे, पाँच, दस, बीस जो भी हो, उनसे हस्ताक्षर करा लेंगे और अपना अपना साक्ष्य कुछ जो हैं, जो इस तरह के आदेश पारित किया गया है सूचना आयोग को, उसको लगाकर आप अवश्य अपने अपने गवर्नर को इसकी सूचना दें, जिससे सूचना आयोग में suchna ka adhikar के अधिनियम के तहत दोषी पर शीघ्र कार्रवाई हो सके। जय हिंद।